नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं शोभा। आए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पूर्वोत्तर के सभी आठ राज्यों में विकास को मिली गति। कहा, केंद्र और राज्य सरकारों के बीच बेहतर तालमेल से सुदूर गांवों में सड़क, बिजली, मोबाइल नेटवर्क सहित आधारभूत सुविधाओं का हुआ विकास। अरुणाचल के शिक्षा मंत्री तबा तेदिर ने पापुम पारे जिले के होलोंगी में जनजातीय सांस्कृतिक केंद्र का किया उद्घाटन। कहा, राज्य सरकार ने जनजातीय बोली, कला और संस्कृति के संरक्षण को प्राथमिकता देते हुए त्योहारों और पारंपरिक खेलों के आयोजनों के लिए उठाए जरूरी कदम। गेकू मारियांग क्षेत्र से विधायक कांगोंग ताकू ने ईएसी फिलिप जेरांग और पंचायत सदस्यों के साथ अपर सियांग जिले के गेकू में निर्माणाधीन जवाहर नवोदय विद्यालय का किया निरीक्षण। शिक्षा के साथ बच्चों के स्वास्थ्य पर ध्यान देते हुए खेलकूद के साथ ही गुणवत्तापूर्ण आहार पर दिया जोर। केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में पूर्वोत्तर के सभी आठ राज्यों में विकास को गति देने के लिए चालू वित्त वर्ष में पर्याप्त प्रावधान किए गए हैं। नई दिल्ली में कल संवाददाताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच बेहतर तालमेल से सड़क, बिजली, मोबाइल नेटवर्क सहित सभी आधारभूत सुविधाएं सुदूर गांव में भी मिल रही है।
प्राइम मिनिस्टर पर्सनली विजिट किए हैं, इंटरेक्शन किए हैं और उसके साथ साथ जो Act East policy के तहत जो विकास का दौर लाए हैं, इसी साल आप सोचिए, इसी साल का 22-23 का बजट में 76,000 करोड़ बजटरी आवंटन जो किया गया है, 7,500 का इंक्रीज है। 7,500 का जो इजाफा होना, जंप होना, ये अपने आप में ऐतिहासिक है। एक रीजन को इतना बड़ा इकोनॉमिक सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट मिलना और साथ साथ में जो प्राइम मिनिस्टर डिवाइन, जिसको बोलता है Prime Minister Development Initiative for the Development of North Eastern Region, 1500 crore, this is a very unique. ये जो किसी कार्यक्रम में अगर नहीं आता है तो ये पीएम डिवाइन के माध्यम से नॉर्थ ईस्ट का जो यूनिक स्कीम्स एंड प्रपोजल्स है उसको कंसिडर किया जा सकता है। तो इस तरह का प्राइम मिनिस्टर ने जो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को मदद किया है, मैं समझता हूं अब चैलेंजेस नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स और लोगों के ऊपर है। इतना सपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट से मिली है, उसको खर्चा करना, उसको यूटिलाइज करना, इसको इस्तेमाल करके लोगों तक इसका लाभ पहुंचाना, ये आप पूरे के पूरे जो जिम्मेदारी है हमारे नॉर्थ ईस्ट के आठ राज्यों के ऊपर है। बाकी तमाम स्कीम, लास्ट माइल डिलीवरी जितना स्कीम्स हैं, इंडिविजुअल बेनिफिशियरी टारगेटेड स्कीम्स जितने भी हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो फ्लैगशिप स्कीम चल रहे हैं, उसको तो आप लोगों को भी जानकारी है। आज किसी ने जो सपना नहीं देखा कि हमारा गांव में रास्ता पहुंच सकते हैं, उसको रास्ता मिली है। जिसने कभी बल्ब नहीं देखा इलेक्ट्रिसिटी का, आज उसके घर में बल्ब मिल रहे हैं। दूर दराज इलाके में जो टेलीफोन नेटवर्क नहीं है, उसको इस बार के स्पेशल जो कैबिनेट ने अप्रूवल दिए हैं, उसके तहत अब जहां केबल नेटवर्क लाइन हम नहीं बिछा सकते हैं ज्योग्राफिकल डिफिकल्टी की वजह से, वहां टावर इरेक्शन करके हर एक गांव का 2024 तक 4G network पूरे नॉर्थ ईस्ट के कठिन से कठिन इलाके तक 4G का नेटवर्क पहुंचाना, ये अभियान भी शुरू हो चुका है।
अरुणाचल के शिक्षा मंत्री तबा तेदिर ने आज पापुमपारे जिले के होलोंगी में जनजातीय सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किया। निशी न्यदुंग मोंगजांग रालुंग के तेईसवीं स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में श्री तेदिर ने कहा कि राज्य सरकार जनजातीय बोली, कला और संस्कृति के संरक्षण के प्रति वचनबद्ध है। उन्होंने कहा कि सरकार ने राज्य भर में जनजातीय सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए जनजातीय सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना, लोकल लोकल डायलेक्ट्स के विकास, त्योहारों और पारंपरिक खेलों के आयोजनों के लिए जरूरी कदम उठाया है। इस अवसर पर indigenous faith and cultural society Arunachal Pradesh के अध्यक्ष कातुंग वागे सहित कई गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे।
को मिलेगा जो भी बाहर से आते हैं, कम से कम हर डिस्ट्रिक्ट में हेडक्वार्टर में जाएगा तो कम से कम हमारे अरुणाचल में क्या लोग हैं, क्या फेथ बिलीव करते हैं, उनकी कल्चर क्या है, रीति रिवाज क्या है, पूजा की पद्धति क्या है, इसके बारे में जानकारी मिलेगा। हमारे अपने आज के यूथ में आप देखें, हम सब अपने घरों पे भी अपनी मातृभाषा को भूल गए हैं, अपनी मातृभाषा नहीं बोलते हैं। जैसे मैं निशी हूँ तो निशी बोलना चाहिए, लेकिन मैं अपने बच्चों के साथ हिंदी अंग्रेजी में बात बात करता हूँ। एक हमारे लिए एक दुर्भाग्य की बात है। इसलिए हमारे अपनी मातृभाषा को बचाना है तो अपनी मातृभाषा को घरों में भी हम बातचीत में अपनी मातृभाषा को करना चाहिए।
देश को कई हिस्सों में शनिवार की शाम चांद देखने के साथ ही रमजान का पवित्र महीना आज से शुरू हो गया। शनिवार रात बड़ी संख्या में लोगों ने तरावीह की नमाज पढ़ी। आज रोजे का पहला दिन है। रमजान इस्लामिक कैलेंडर का नवा महीना होता है और रमजान के तीस रोजे पूरे होने के बाद ईद उल फितर का त्यौहार मनाया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, केंद्रीय कानून मंत्री, अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने रमजान का पवित्र महीना शुरू होने पर देशवासियों को शुभकामनाएं दी है। प्रधानमंत्री ने एक ट्वीट संदेश में आशा व्यक्त की कि रमजान का यह महीना लोगों को गरीबों की सेवा करने के लिए प्रेरित करेगा। साथ ही यह हमारे समाज में शांति, सद्भाव और करुणा की भावना को बढ़ाएगा।
केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा है कि सीबीआई अब पिंजड़े में तोते की तरह नहीं है और ये एजेंसी सही मायनों में अपने प्रदर्शन से देश की महत्वपूर्ण आपराधिक जांच एजेंसी के रूप में प्रतिष्ठा हासिल की है। एक वीडियो शेयर करते हुए श्री रिजिजू ने कहा है कि देश में हर कोई किसी भी मामले के निष्पक्ष जांच के लिए सीबीआई जांच की मांग करता है, जो कि इस एजेंसी के बारे में जनमानस के विश्वास को साबित करता है।
देना चाहिए। इसका मतलब आप समझते हैं कि देश में और हर एक जन के लिए सीबीआई कितना महत्वपूर्ण है। अदरवाइज हर एक चीज के लिए लोग सीबीआई का नाम क्यों लेते हैं? तो ये विश्वास है, तो ये विश्वास को कायम रखना अत्यंत आवश्यकता है और हर एक जन का इसमें भागीदारी बराबर है। कोई सीबीआई डायरेक्टर हो सकते हैं, कोई इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हो सकते हैं, कोई सपोर्टिंग स्टाफ हो सकते हैं, कोई स्टेक होल्डर हो सकते हैं जो इनडायरेक्टली आपको मदद करेंगे, लेकिन सब हर एक जन का रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हमने देखा है, और आप ओवरबर्डन भी है, कभी-कभी एक, एक एक केस के लिए आपको तीस हजार, चालीस हजार पेजेस आपको ड्राफ्ट करना पड़ता है, लिखना पड़ता है, कितना एविडेंसेस कलेक्ट करना पड़ता है। टीम जब किसी चीज के बिल्कुल जड़ तक जाते हैं, उसके लिए कितना लगन, कितना मेहनत और कितना तपस्या जरूरत पड़ता है। And as a law minister I can also feel how much you require good lawyers, because the hard work which you have put in, when it is scrutinized before the court of law, the challenges is of different nature. And I can assure you that I will do everything to provide you the best of the lawyers.
Geku Mariyang क्षेत्र से विधायक कांगोंग ताकू ने ईएसी फिलिप जेरांग और पंचायत सदस्यों के साथ अपर सियांग जिले के गेकू में निर्माणाधीन जवाहर नवोदय विद्यालय का निरीक्षण किया। उन्होंने शिक्षकों से शिक्षा के साथ बच्चों के स्वास्थ्य पर ध्यान करने को कहा। श्री ताकू ने छात्रों को खेल खेलकूद के साथ ही गुणवत्तापूर्ण आहार सुनिश्चित करने पर जोर दिया। इस अवसर पर जवाहर नवोदय विद्यालय के परिसर में पौधारोपण भी किया गया। जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन के क्षेत्र में देश की सबसे प्रतिष्ठित शैक्षणिक संस्था Indian Institute of Mass Communication IIMC के अलुमनाई अलुमनी एसोसिएशन के नॉर्थ ईस्ट चैप्टर की साला, सालाना बैठक शनिवार शाम गुवाहाटी में आयोजित की गई, जिसमें आईआईएमसी के पूर्व छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। इस अवसर पर वरिष्ठ पत्रकार डी एन चक्रवर्ती ने जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन के क्षेत्र में करियर बनाना चाह रहे युवाओं को आईआईएमसी जैसे प्रतिष्ठित इंस्टीट्यूट से पढ़ाई करने की सलाह दी। असम के सूचना आयुक्त डॉक्टर समुद्र गुप्ता कश्यप ने कहा कि डेवलपमेंट कम्युनिकेटर्स ने अच्छा नेटवर्क विकसित किया है। इस अवसर पर अलुमनाई एसोसिएशन के संस्थान सदस्य रितेश वर्मा ने पत्रकारों की सुरक्षा का मुद्दा उठाया और एसोसिएशन द्वारा शुरू की गई इंश्योरेंस स्कीम से आईआईएमसी की पूर्व छात्र छात्राओं को अवगत कराया। ईस्ट कामेंग जिले में पुलिस ने गैर कानूनी तरीके से हथियार बनाने के कार्य में लिप्त एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर उसके पास से बयालीस हथियार बरामद किया है। जिला पुलिस वन्य जीवों के संरक्षण के लिए लाडा में एयरगन सरेंडर अभियान चलाया, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने अपना एयरगन सरेंडर किया। हिंदू नववर्ष विक्रम संवत के पहले दिन शनिवार को ईटानगर में विश्व हिंदू परिषद द्वारा चिंपू से निर्जुली तक बाइक रैली निकाली गई। इस रैली में बड़ी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया और एक दूसरे को नववर्ष की शुभकामनाएं दी। हिंदू पंचांग के अनुसार वर्ष का पहला महीना चैत्र होता है। श्रद्धालु समृद्धि और सौभाग्य के लिए नौ दिनों तक उपवास करते हैं और देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा अर्चना करते हैं।
आज का दिन अपना सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है। क्यों? आज इस धरती पर जो ये धरती का जो निर्माण हुआ तो ब्रह्मा जी ने ही आज का ही दिन में इस धरती का चिंतन करके आज का ही दिन में इसको ब्रह्मा जी ने इसका आगमन किया है और इसका पैदा किया है। तो इसी के चलते तो अपना विश्व हिंदू परिषद पूरे समाज को सुधारने का चिंतन करता है। केवल अकेला नहीं, पूरे समाज मिलकर इस देश को, इस।
अरुणाचल प्रदेश के लोअर दिबांग वैली जिले में स्थित भीष्मक नगर ऐतिहासिक और पुरातात्विक महत्व का पर्यटन स्थल है। मनोरम पर्वत श्रेणियों के पास स्थित भीष्मक नगर साहसिक और सांस्कृतिक पर्यटन के लिए भी उपयुक्त स्थल है। ऐसा माना जाता है कि भीष्मक नगर की स्थापना आठवीं शताब्दी में किंग भीष्मक ने किया था, जिसका महाभारत में भगवान श्री कृष्ण की पत्नी रुक्मणी के पिता के रूप में जिक्र किया गया है।
और महाभारत का प्रभाव सभी जगहों में पहुँच गया, अलग अलग देशों में भी पहुँच गया और कुछ कुछ जगह में लोगों ने अपना लिया।
तो ये अपनापन जो है वो नॉर्थ ईस्ट में आपको अनेक जगहों में देखने को मिलता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अरुणाचल में यदि जाएंगे तो आपको भीष्मक नगर, भीष्मक नगर में आपको कृष्ण की कहानियाँ, अ, सुनने को मिलती है, उनके गाने सुनने को मिलते हैं। जैसे कुंडिल सिविलाइजेशन है और आजू बाजू का प्रदेश है, उसके अलग-अलग महाभारत में जो रेफरेंस मिलते हैं वो है। तो इस तरह से कोई नॉर्थ ईस्ट में कोई मतलब ऐसा कोई अलग नहीं रह गया। भारत देश में जैसे महाभारत ने प्रभावित किया, कृष्ण ने प्रभावित किया, ऐसे यहाँ भी हुआ है। भीष्मक नगर के बारे में ज़रूर, अ, ये आपको बताना चाहता हूँ कि वहाँ एक कहानी है और, अ, जो भीष्मक जो राजा था, भीष्मक राजा की कन्या जो रुक्मिणी थी, उसको लेने के लिए जब
भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार द्वारा प्रसारित किए जा रहे आज़ादी का सफर में आज हम बात करेंगे स्वतंत्रता सेनानी कमला देवी चट्टोपाध्याय के बारे में।
आज भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, समाज सुधार और कला जगत से जुड़ी महान विभूति कमला देवी चट्टोपाध्याय की जयंती है। वर्ष 1903 में 3 अप्रैल को मंगलुरु में उनका जन्म हुआ था। उस समय के आम प्रचलन के अनुसार 14 वर्ष की अबोध उम्र में ही उनका विवाह कर दिया गया था। विवाह के 2 वर्ष बाद वे विधवा हो गईं।
बाद में कमला की मित्रता सरोजिनी नायडू की छोटी बहन सुहासिनी चट्टोपाध्याय से हुई, जिन्होंने कमला को अपने बड़े भाई हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय से मिलवाया। कला और थिएटर के प्रेमी कमला और हरिंद्रनाथ ने भारी सामाजिक विरोध के बावजूद विवाह कर लिया। कमला के ससुर एक प्रगतिशील विचारक थे। उन्होंने कमला को अपनी शिक्षा जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया।
1927 में कमला इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल हो गईं और स्वयं को स्वतंत्रता संग्राम में समर्पित कर दिया। वे सेवा दल में आ गईं और इसके बाद नमक सत्याग्रह की प्रबल और मुखर समर्थक बन गईं। वे 1930 में नमक सत्याग्रह में बॉम्बे समुद्र तट पर नमक बनाने के लिए महात्मा गांधी द्वारा घोषित 7 सदस्यों के नेतृत्व दल में भी शामिल थीं।
जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ तब कमला देवी इंग्लैंड में थीं। उन्होंने अन्य देशों के समक्ष भारत की स्थिति स्पष्ट करने के लिए तुरंत विश्व भ्रमण शुरू कर दिया और युद्ध के बाद आजादी के लिए अंतर्राष्ट्रीय समर्थन जुटाया। 1947 के बंटवारे के दौरान कमला देवी ने प्रवासियों के लिए नए घर की व्यवस्था करने में अथक परिश्रम किया।
उन्होंने बंटवारे की यातना भुगत रहे लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने में भी मदद की। कमला देवी ने महिला उत्थान के लिए अनवरत कार्य किया। उन्होंने सहकारी आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाई, जिससे देश में महिलाओं की सामाजिक आर्थिक स्थिति सुधारने में मदद मिली।
कमला देवी का कला से गहरा लगाव था। उन्होंने भारत में कला और संस्कृति को बढ़ावा देने का अनवरत प्रयास किया। उन्होंने हस्तशिल्प और कपड़ा उद्योग के पुनरुत्थान पर ध्यान केंद्रित किया। प्रतिष्ठित राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की स्थापना का श्रेय भी उन्हें ही जाता है।
बाद में कमला देवी चट्टोपाध्याय ने संगीत नाटक अकादमी की अध्यक्षता की। उन्होंने लगभग 20 पुस्तकें भी लिखी, जिनमें से अधिकांश विदेश यात्राओं के दौरान उनके।
Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करें। हमेशा मास्क लगाएं, बार बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो जरूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें कि आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD news Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।